हेलो स्टुटेंट स्वागत आपका पाई क्लासिज में आज का टोपिक क्लास 10th के लिए वक्षि टंबर 24 क्या टोपिक है similar triangle similar triangle and introduction introduction बताया जाएगा और difference बताया जाएगा triangle बन जाता जिसमें four side होती है वो quadilateral बन जाता जिसमें five side होती है pentagon तो polygon नाम दे दिया two figures, मालों polygon भी हो सकती है कुछ भी और भी हो सकती है are similar if they have same shape अगर उनकी shape एक जैसी हो देखने में यानि देखने में दोनों एक जैसे लगें but they may or may not have the same size जो देखने में एक जैसे हो लेकिन उनका size चाहे same हो या ना हो तो उसको हम similar figure बोलते हैं जैसे ये दोनों फोटो देखो ये दोनों फोटो देखने में बिलकुल एक जैसी है, एक फोटो ये वाली shorty है, ये small है और ये big photo है लेकिन इन फोटो को क्योंकि हम दोनों को एक देखने में एक जैसी हमारी लग रही है तो इनको हम similar photos बोलेंगे ऐसे ही आगे कहता है two figure और polygon are concurrent ये तो similar ठीक हो गई अब concurrent क्या कहा रहा if they have same shape या अगर उनकी shape भी same है as well as same size size भी same है, यहाँ पर size same नहीं था may और may note have same size, अगर same size है तो इसको हम congruent बोलेंगे और अगर same size नहीं है तो वो similar हो जाता है जो congruent है वो similar तो होते ही होते हैं बट सारे similar congruent हो ऐसा possible नहीं है तो congruent और similarity के बीच में आपको difference पता चल गया होगा अब देखो यहाँ पर हमें बता रखा है similar triangles के बारे में क्या है देखो यह बोल रखा है इनोंने कहता similar triangles are exact same shape same उनकी shape होती है but are of different size safe उनकी same होगी यानि look उनका same होगा but उनका size अलगर होगा जैसे यह red वाले triangle है और यह green वाले triangle अब similar triangles में होता क्या क्या है similar triangle में जो हमारे angle है congruent angle ऐसे जैसे यह 65 यह 65 यह भी 65 यानि यह दोनों angle बराबर ऐसे उपर वाले angle उपर वाले angle के बराबर दोनो 75 है और यह F जो है F के बराबर C के बराबर दोनो 40 है एक तो यह चीज आ गई हमारे पास कि इसमें congruent triangle जो होते है यह निए एक triangle जो एक triangle है उसके तीनों angle दूसरे triangle के तीनों corresponding angle के equal होते है और इसकी corresponding size का ratio जो होता वो same होता जैसे AB यह AB है AB बटे कौनसी ED ठीक है AD बटे ED 14 अगर मैं करके देखूं 10 बटे 5 क्या रहा है दोवा रहा है ऐसे ही AC अमें थोड़ा है AB बटे ED 10 बटे 5 दोवाया इसको मैं दोवारा कर लेता हूँ अब यह AC AC बटे DF 12 बटे 6 यह भी दोवा गया BC BC बटे EF 16 बटे 8 यह भी दोवा गया तो जो corresponding sides होती है उनका जो ratio होता है वो same होता है ठीक है यह भी आप ध्यान रखना अगर ऐसा है तब हम कहेंगे ABC जो triangle है अगर यह दोनों condition पूरी होती है या दोनों में से कोई एक पूरी हो जाते ABC is similar to DEF यह जो बीच में निसान बनाया हुआ यह similarity का निसान है यह बता रखा congruent triangle के बारे हम नीचे क्या था जो congruent triangle होते है triangle is a close figure having three sides two triangles are congruent if they have corresponding sides and corresponding angle equal इसमें equal होने चाहिए चीक है अब corresponding side दो यह side इस वाली side के equal उपर वाली side नीचे वाली side के equal जरूर निया कि side उपर नीचे हो सकती है इसमें यह वाली side इस side के जनी इसकी तीनो side इसकी किसी भी तीनो side के equal होने चाहिए और ऐसे ही angle भी equal होने चाहिए तब हम उनको बोलेंगे congruent triangle अगर इन triangle को आप कैची से cut कर लो और एक दूसरे के उपर रख लो तो यह हूब हूँ एक दूसरे को ढख लेंगे इसमें angle वाली यह जो है property यह तो सेम है जैसी similarity में थी उसमें sides का ratio सेम था इसमें sides ही सेम होती है बिल्कुल जिट्टो equal होती है तो हम कहते हैं congruent तो यह मैंने congruent का निशान आपको बता दिया था तो similarity और congruency में आपको मतलब अब समझ में आ गया होगा ठीक है अब आप चलते हैं पहले question की और देखो पहला question क्या है क्या तो which of the following are the example of congruent figure देखो यह हमारा शिर्फ size यह अलग अलग है बाकी shape बिल्कुल same हमारे को दिखाई दे रही है तो यह हमारा congruent figure ओ सोरी similar figure हमारे पास यह वाली है यह भी similar है यह देखो यह भी similar है और यह जो एक पहाड़ यह एक यह बड़ा यह भी हमारे similar है similar क्या नहीं है यह यह अलग अलग है बिल्कुल देखो जो side इसमें left में है वो side इसमें right में है यह तो reflection है इसको हम similar नहीं कह सकते क्योंकि shape हमारी change हो गई है तो ये B, C और D ये हमारे similar shapes है ऐसे ही question number 2 में कह रहा है बताईए identify the similar hexagon कौन-कौन से C और D दोनों बिल्कुत सेम बने हुए बस size का difference है अब third question कराने से पहले मैं आपको fourth बता रहा हूँ क्या था all circle are similar and circle having same अगर radius उनके same हो जाएगी तो congruent हो जाएगे क्योंकि फिर तो size same हो गया ठीक है तीन centimeter के जितने भी circle बनाओगे आप वो सब congruent होंगे all squares are similar जितने भी square होते हैं वो हमारे similar होते हैं उनका size उपर नीचे हो सकता है all dash triangles are similar कौन से triangle triangle हमारे तीन तरह के होते हैं equilateral, isocells और skellen तो equilateral वाले जो होते हैं सिर्फ वही हमारे जो triangle हैं वही हमारे similar होते हैं अब कहता give two examples of following figure similar क्या लिख देंगा ये लिख देना ये वाली all equilateral triangles all squares all rectangles all circles तो ये सब हमारे क्या जाएंगे similar figure के अंदर आ जाएंगे अब congruent figure में congruent figure में लिख देना all circle with same radius all circle with same radius या earrings earrings को भी आप similar कह सकते हो क्योंकि दोनो जो ladies पहनती है earrings दोनो safe और size में equal होते कभी आपने ऐसा नहीं देखा होगा कि एक कान में लंबा पहन लिए और एक कान में छोटा पहन लिए दोनों के size और look बिल्कुल same होता है now question number 3 कहता है ये triangle दे रखा है और कहता है if ABC और ये दोनों triangle अगर similar है तो find the land अगर ये similar है तो एक तो इनके angle बरावर होंगे अब angle तो इसमें दे नहीं रखे तो angle से हमें मतलब नहीं है angle बरावर होंगे और इनकी जो sides है का ratio है वो हमारा इककल होगा यानि side का ratio AB और PQ यानि हम क्या लिखेंगे AB बटे PQ ये किसके बरावर होगा ये होगा BC बटे QR BC बटे QR और तीसरा है हमारा AC तो AC के बटे में क्या जाएगा PR आ जाएगा ठीक है अब जिन जिन की value आपको पता है वो रखतो देखो मैं इस side उपर लिख लेता हूँ तो AB की value 7 7 बटे PQ बरावर 10 बटे QR बरावर 12 बटे 18 यहां दोनों की value बटे था है अब एक बार इन दोनों को बरावर ले लेंगे और सोल करेंगे तो कैसे करेंगे क्रोस मल्टिप्लाई कर दो QR की मल्टिप्लाई 12 से तो 12 QR बरावर 18 गुना 10 तो QR की value आ जाएगी 18 गुना 10 बटे 12 अब काटो 6 दुनी 12 6 ती 18 दो से काटा 5 तो QR की value कितनी आ गई 15 cm तो QR की value 15 आ गई ऐसे ही हम एक बार इन दोनों को एक बार ले लेंगे ठीक है अब हम क्या लिखेंगे 7 बटे PQ बरावर 12 बटे 18 तो फिर से क्रोस मल्टिप्लाई करो 12 PQ और 18 गुना 7 तो PQ क्या हो गया भई हमारे पास 18 गुना 7 बटे 12 6 दुनी 12 6 ती 18 उपर आ गया 21 बटे 2 2 से काटा करती हो जाएगी 10.5 तो इस तरह से हम सारी values निकाल सकते हैं main क्या था हमारे पास यह relation इस relation में जिजिस की value पता है तो एक बार जो पूरा ratio हमें यह वाला पूरा ratio पता था इस पूरे ratio के एक बार इसके एक बार इसके एक बार इसके बार ले तो बाकी values हमारी आसानी से solve हो गई अब यह आपको अपनी worksheet में करनी है और इस question को इन questions को साफ साफ करके photo page के अपने अपने teacher को वट से पर सेंड करना है धन्यवाद